हेलो बच्चों, हम पढ़ रहे हैं क्लास सेकेंड के English grammar की बुक, ठीक है, क्लास सेकेंड के English grammar की बुक, जिसमें आज हम पढ़ेंगे chapter number six and the name of the chapter is gender, ठीक है ना। चैप्टर का क्या नाम है? Gender, जिसको बोलते हैं लिंग, ठीक है। अब ये Gender होता क्या है, ठीक है, ये Gender क्या होता है? Gender बेसिकली चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। अभी इतना जानिए, Gender चार प्रकार के होते हैं। पर Gender क्या होते हैं? Gender क्या होते हैं? ऐसा वर्ड जिससे हमें ये पता चले, ठीक है ना, ऐसा वर्ड जो हमें ये बताए कि नहीं मेल है, ठीक है ना, मतलब स्त्री है, अरे मेल मतलब पुरुष, पुरुष है, ठीक है ना, फीमेल स्त्री है, ठीक है ना, स्त्री, ठीक है, या न्यूट्रल Gender है, ठीक है ना, या कॉमन Gender है, है ना। आगे हम सबके बारे में पढ़ेंगे, सब मिला के एस वो वर्ड, ठीक है ना, ऐसे वर्ड जिससे हमें ये पता हो कि नहीं जो है कि ये पुरुष के बारे में बात किया जा रहा है या स्त्री के बारे में बात किया जा रहा है, ठीक है ना, तो उसे हम क्या बोलते हैं? Gender बोलते हैं, ठीक है ना। पुरुष और स्त्री, Gender दो ही होते हैं मेजरली, लेकिन इसके हम चार पार्ट्स पढ़ेंगे, ठीक है ना, चार प्रकार के Gender हम पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ दे, दे रखा है कि चित्रों को देखिए और इनके नीचे लिखे वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़िए, ठीक है ना। चित्र को देख लीजिए, यहाँ पे एक आदमी है वो ऊँट पे बैठा हुआ है, यहाँ एक औरत है, ठीक है ना, यह बच्चों से कुछ बात कर रही हैं। ये देखिए यहाँ एक टीचर हैं, ये जो है कि बच्चों को पढ़ा रही हैं, ठीक है। यहाँ कंप्यूटर है, यहाँ अलमीरा है, ये वाइट बोर्ड है या ब्लैक बोर्ड है, ठीक है। ये देखिए ये लकड़ी का बना हुआ सोफ़ा है, ठीक है ना। ये देखिए गेट है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, इतना समझ में आ गया। अब आगे देखते हैं कि ये वर्ड्स में क्या लिखा हुआ। वर्ड्स में लिखा हुआ है कि फर्स्ट वर्ड है the man is sitting on the camel, man और कैमल, ठीक है ना। एक आदमी है वो किस पे बैठा हुआ है? ऊँट पे बैठा हुआ है। किस पे? ऊँट पे बैठा हुआ है। सेकेंड है the woman, the woman is feeding the buffalo. Feeding मतलब है खिलाना, ठीक है। वो क्या कर रही हैं? बुफेलो को खिला रही हैं, खाना खिला रही हैं। पर यहाँ तो बच्चे हैं, कोई बात नहीं, इनकी जो भैंस कहीं छिपी होगी जो दिखी नहीं, दिख नहीं रही है, इसको आगे चल के फिर से पढ़ेंगे। यहाँ फिर से आते हैं, अभी एक बार समझ लेते हैं वर्ड्स क्या लिखे हुए हैं। यह है the students are listening to teachers. ये जो बच्चे हैं, ये बच्चे हैं इतने, वो किसको सुन रहे हैं? टीचर को सुन रहे हैं, ठीक। फोर क्या है? द सोफ़ा, ये सोफ़ा हो गया। एंड द गेट, ये गेट हो गया, ये दरवाज़ा हो गया, ठीक है ना। आर मेड अप ऑफ, ठीक है ना, मेड ऑफ वुड, वो किसके बने हुए हैं? वुड मतलब लकड़ी के बने हुए हैं। अब वाक्य फर्स्ट, मैन तथा कैमल शब्द, जो मैन और कैमल शब्द है, ठीक है ना, हम पढ़े हैं ना वाक्य फर्स्ट में, the man is sitting on the camel, ठीक है। तो मैन और कैम, कैमल जो शब्द है पुरुष, ठीक है ना, ये पुरुष जाति मतलब नर जाति, जो मैन और कैमल, जैसे आप मैन एक आदमी है तो आपको क्या समझ में आया कि वो आदमी क्या होगा, पुरुष ही होगा, मतलब वो आदमी होगा, लड़का होगा, लड़की तो होगा नहीं ना। तो जो लड़का या पुरुष की जाति है उसको हम मैस्कुलिन Gender बोलते हैं, ठीक है ना। क्या बोलते हैं, मैस्कुलिन Gender, ये लिखा हुआ है, ठीक है, पुरुष जाति बोलते हैं, ठीक है। तो अब एक बार देखिए वाक्य वन में मैन तथा कैमल शब्द पुरुष नर जाति के हैं, ठीक है। मैन तथा कैमल शब्द मैस्कुलिन Gender पुल्लिंग में है। फिर वाक्य सेकंड में है वोमेन तथा वुफेलो शब्द स्त्री मादा जाति के, जो हम वाक्य सेकंड में पढ़े हैं, सेंटेंस, सेकंड सेंटेंस में पढ़े हैं कि woman is feeding the buffalo, woman जो है वुफेलो को खाना खिला रही है, खिला रही है। तो उसमें क्या पता चल रहा है कि वोमेन जो है वो क्या है, वो एक औरत है जिसको फेमिनिन बोलते हैं, ठीक है ना, फेमिनिन Gender, ठीक। वुफेलो भी क्या हो गई, फेमिनिन Gender हो गई, मतलब मादा है, है ना। तो ये देखिए फेमिनिन Gender, स्त्रीलिंग, ठीक। फिर तीसरा वाक्य क्या है, स्टूडेंट तथा टीचर, ठीक है ना। यहाँ बात हो रही है स्टूडेंट तथा और टीचर की। देखिए ये स्टूडेंट्स हैं और ये टीचर है। शब्दों से नर अथवा मादा होने की सही जानकारी नहीं मिलती है। जैसे मान लीजिए कि ये अगर हम फिगर नहीं देखते तो हमें ये नहीं पता चलता कि नहीं मैडम पढ़ा रही हैं कि सर पढ़ा रहे हैं, है ना। फिर उसके बाद ये नहीं पता चलता कि बॉयज़ पढ़ रहे हैं कि गर्ल्स पढ़ रही हैं, ठीक है। बस ये पता चलता है कि नहीं सर कोई पढ़ा रहा है, शिक्षक पढ़ा रहा है, टीचर पढ़ा रहे हैं और स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं। तो इसे ये नहीं पता चला, Gender डिफाइन ही नहीं होता है कि वो बच्चे हैं या बच्चियाँ हैं, ठीक है। तो उसको हम किस में लिखते हैं, कॉमन Gender, उभयलिंग, ठीक है, जिसे कुछ नहीं पता चलता है, ठीक है ना, जिसे Gender का सही तरीके से पता ना चले, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे, कॉमन Gender बोलेंगे। या सही पता ना चले या दोनों का पता चले। जैसे स्टूडेंट बोल दिया तो वहाँ बच्चे और बच्चियाँ दोनों हो सकते हैं, गर्ल्स और बॉयज़ दोनों हो सकते हैं। वाक्य फोर, सेंटेंस नंबर फोर में सोफ़ा, गेट तथा वुड निर्जीव वस्तुएँ। तो जो सोफ़ा बना हुआ है ये लकड़ी के, ये जो सोफ़ा है लकड़ी का और ये जो गेट बना हुआ है, ये सब किसके बने हुए हैं, वुड के, लकड़ी के बने हुए हैं। और ये तीनों ही क्या हो गई अब, निर्जीव हो गई। लकड़ी किसको बोलते हैं, जो पेड़ काट दिया जाता है तो वो लकड़ी होता है, जब तक वो पेड़ होता है तब तक तो वो लिविंग ऑब्जेक्ट होता है, पर जब पेड़ कट गया तो वो क्या हो जाता है फिर वुड मतलब निर्जीव हो जाता है, ठीक है। अतः सोफा, गेट तथा वुड सब न्यूट्रल Gender, नपुंसक लिंग में है, ठीक है। न्यूट्रल नहीं होता है, neuter, neuter, N E U T E R, neuter gender, ठीक है। अब यहाँ सीधे समझते हैं, अंग्रेजी भाषा में Gender चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। ये Gender लिंग चार प्रकार के होते हैं। ये देखिए मैस्कुलिन Gender, ठीक है, पुल्लिंग, जिससे हमें पुरुष जाति का बोध होता है, ठीक है, पुरुष होने का, जैसे आदमी हो गया, जैसे राम, श्याम, मोहन, ठीक है, क्या है, पुरुष है। <clears throat> फिर सेकेंड हो गया फेमिनिन Gender. फेमिनिन Gender क्या होते हैं, जिससे स्त्री जाति का बोध होता है, वे सब जिनसे स्त्री जाति का बोध हो, ठीक है ना, हम समझ जाएंगे कि नहीं ये स्त्री है। जैसे मान लीजिए गीता, छोटी, ज्योति, इस तरह के जो नेम्स होते हैं उनसे क्या पता चलता है कि नहीं ये स्त्रीलिंग है, ठीक है। गर्ल्स, गर्ल, ठीक है। फिर कॉमन Gender कौन से होते हैं? कॉमन Gender वो होते हैं जिनसे ये ना पता चले कि नहीं लड़की है कि लड़का है, ठीक है, स्त्रीलिंग है, मैस्कुलिन है या फेमिनिन, फेमिनिन, इसका पता ना चले, ठीक है, या दोनों उसी में हो जाए। जैसे स्टूडेंट, टीचर, ठीक है, पेरेंट, है ना, तो इसमें ये नहीं पता चल रहा है, है ना, कि नहीं जो है कि मैस्कुलिन है कि फेमिनिन है। टीचर भाई कोई ऑब्वियसली कोई हो सकता है, सर भी हो सकते हैं, मैडम भी पढ़ा सकती हैं, है ना, तो इस वजह से ये कॉमन Gender हो गया। और न्यूट्रल Gender वो होते हैं जो नपुंसक लिंग होते हैं, ठीक है, जो निर्जीव होते हैं, ये लिखा है ना निर्जीव वस्तुएं, ठीक है, तो वो न्यूट्रल होते हैं, ठीक। ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म हुआ। अब आगे हम एक्सरसाइज देखेंगे, छोटी सी एक्सरसाइज है, दो फटाफट कर लेंगे। ये देखिए अभी लिखा हुआ है और इसको भी पढ़ लेते हैं। कुछ मैस्कुलिन Gender पुल्लिंग एवं उनके फेमिनिन Gender स्त्रीलिंग इस प्रकार है। देखिए author, authors, father, mother, bull, cow, ठीक है ना, ये ऐसे मिला दीजिए, बुल, काउ, गॉड, गॉडेस, ठीक है ना, मास्टर, मिस्टर्स, ठीक है, prince, princess, fox, vixen, lion, lioness, uncle, aunt, ठीक है, आप अपने घर में भी अंकल बोलते होंगे और उनकी वाइफ को आंटी बोलते होंगे, sir, madam, boy, girl, poet, poetess, dog, dog का बीच होता है, डॉग मतलब कुत्ता, ठीक है, tiger, tigress, hero, heroine, bull, cow, male का फीमेल, ठीक है ना, मतलब स्त्री का, अरे पुरुष का स्त्री, हॉर्स का मेयर, ठीक है ना, इस ये याद करने वाला है, सन, डॉटर, एम्परर, एम्प्रेस, ठीक है, मतलब राजा की रानी, ठीक है, किंग होता है तो क्वीन हो जाता है, शायद इसमें लिखा होगा, नहीं लिखा है तो जान लीजिए किंग का क्वीन हो जाता है, इस तरीके से होता है, हस्बैंड का वाइफ हो जाता है, है ना। अभी इतना आप याद कर लेंगे, इसी में से पूछा जाएगा आपको एग्जाम में भी, या इसमें नीचे देखिए ये फिल इन द ब्लैंक्स है, इसमें भी ये देखिए मैस्कुलिन लिखा हुआ है, फेमिनिन लिखा हुआ है, ठीक है, कहीं जहाँ ये मैस्कुलिन दिया हुआ है आपको फेमिनिन उसका भरना है, और जहाँ फेमिनिन दिया हुआ है, अरे जहाँ फेमिनिन यहाँ दिया हुआ तो इसका मैस्कुलिन भरना हुआ है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फॉक्स का विक्सन पढ़े ही हैं, हॉर्स का मेयर, ठीक है, पोएट का पोएटिस, सन का डॉटर, बेटा, पुत्र का पुत्री, ठीक है, या बेटा का बेटी, लायन का लायनी, शेर का शेरनी, टाइगर्स का टाइग्रेस, प्रिंस का प्रिंसेस, ठीक है, प्रिंस मतलब होता है राजकुमार, उसका होता है राजकुमारी, ठीक है, डॉग का बिच, ठीक है, डॉग मतलब कुत्ता और बिच मतलब फीमेल डॉग मतलब या कुतिया, ठीक है, अब बी है, ये एक्सरसाइज बी है। Put the following words in four group, ये वर्ड्स दिए हुए हैं, ठीक है, इनको फॉलोइंग ग्रुप में लिखना है। जैसे मैस्कुलिन है, फेमिनिन है, या वो कॉमन है, या न्यूट्रल है, ठीक है। फिर से एक बार बता दें कि मैस्कुलिन जिससे ये पता चले कि नहीं वो जो जिसके बारे में बात किया जा रहा है वो क्या है, पुरुष है, ठीक है ना, पुरुष, पुरुष जाति, पुरुष, ठीक है। ये स्त्री, ठीक है ना, स्त्री, और ये कॉमन Gender, मतलब कॉमन का मतलब जिससे ये पता ना चले, ठीक है ना, हिडन हो, ठीक है, या दोनों आ जाएं, उसको क्या बोलेंगे हम, कॉमन Gender. और न्यूट्रल मतलब क्या होता है, न्यूट्रल मतलब होता है निर्जीव, ठीक है ना, तो निर्जीव के बारे में लिखेंगे हम, ठीक। ऊपर हमने ये सब पढ़ लिया, ये देखिए मैस्कुलिन, फेमिनिन, कॉमन है, न्यूट्रल, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं इसके, ये भी एक्सरसाइज फटाक से ख़त्म कर लेते हैं। संजय, संजय क्या हो सकता है, लड़का है, ठीक है। इसको मैं ऊपर ही लिख दूंगा और आप अपना फिल कर लीजिएगा, है ना, ये मैं इसके ऊपर लिखते जाऊंगा, ठीक। कलर चेंज कर लेते हैं, हाँ ये हो देखिए, ये हो गया संजय। संजय क्या होगा, मेल होगा, ठीक है ना, मेल मतलब मैस्कुलिन, ठीक है। बॉय, बॉय मतलब लड़का है, लड़का क्या है, पुरुष है, पुरुष, तो ये हो जाएगा मैस्कुलिन। रवि भी पुरुष है, ये हो जाएगा मैस्कुलिन। टेबल क्या है, टेबल जो है न्यूट्रल Gender हो जाएगा, जो कि क्या है, नपुंसक लिंग है, ठीक है। नपुंसक मतलब जो निर्जीव होता है, ठीक है। टेबल वुड से बना होता है इसलिए निर्जीव है, तो इसको न्यूट्रल Gender, तो एन बना देंगे न्यूट्रल, ठीक है ना। जहाँ मैस्कुलिन होगा हम मैं वहाँ एम बना दूंगा, जहाँ फेमिनिन होगा एफ, कॉमन को सी, और न्यूट्रल से न्यूट्रल को एन से डिनोट करेंगे, ठीक है। वुमेन, वुमेन का मतलब फेमिनिन, ठीक है। मिस्टर, मिस्टर क्या है, मिस्टर मतलब बोलता है, बोला जाता है पुरुष को, ठीक है। मिस्टर और मिसेस, मिस्टर पुरुष और मिसेस वाइफ, वाइफ सॉरी स्त्री को, ठीक है। तो मिस्टर जैसे मिस्टर संजय, ठीक है, मिस्टर रवि, तो ये क्या किसको डिनोट कर रहा है, ये मैस्कुलिन Gender को डिनोट कर रहा है, ठीक है, पुरुष जाति को। फिर चेयर, चेयर क्या हो जाएगा, न्यूट्रल Gender, क्या हो जाएगा ये, न्यूट्रल Gender. फिर कार, कार भी हो जाएगा न्यूट्रल Gender. फिर सर्वेंट, सर्वेंट मतलब ये नहीं पता चल रहा है कि नौकर है या नौकरानी है, या सर्वेंट आप जो है कि हाँ ठीक है, सर्वेंट ये नहीं पता चल रहा है कि नहीं नौकर है या नौकरानी, मतलब दोनों आ सकते हैं इसमें। तो सर्वेंट क्या होगा, ये उभयचर होगा, ठीक है ना, कॉमन Gender. तो सर्वेंट का कॉमन Gender. स्टूडेंट, स्टूडेंट भी हो जाएगा कॉमन Gender, ये नहीं पता चल रहा है कि स्टूडेंट में गर्ल्स है, गर्ल है या बॉय है, ठीक है। बाइक, बाइक क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा न्यूट्रल Gender, ठीक है ना, निर्जीव है। ये देखिए कॉक, कॉक मतलब मुर्गा, ठीक है, ये हो जाएगा मैस्कुलिन Gender.
मेड, मेड क्या होती हैं? मेड जो आपके यहाँ किसी के घर में खाना बनाती हैं उनको मेड बोलते हैं, तो ये फीमेल है, ठीक है। और वही मेल होता है तो उनको कुक बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा फेमिनिन Gender. ये काऊ है फेमिनिन Gender. शीला जी भी हो जाएंगी, शीला मतलब एक लड़की होगी, ठीक है, शीला एक लड़की का नाम है तो पता चला है, तो ये feminine gender. Rani feminine gender, pencil neuter gender, book neuter gender, girl feminine gender. देखिए किंग है, किंग कौन सा Gender होता है? ये होता है मैस्कुलिन Gender, ठीक है ना, मतलब राजा आदमी होता है। और सर, सर भी क्या होंगे वो मैस्कुलिन ही होंगे, ठीक है। हम समझ लिए Gender इतना आपके लिए आ, क्लास सेकेंड के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा होता है। आप आ, जब एग्ज़ाम में जाएंगे तो ये चीज़ जो है इसको आप अच्छे तरीके से पढ़ के जाएंगे और इसके साथ आप एक्सरसाइज भी करके जाएंगे, ठीक है ना। जो एक्सरसाइज हमने किया है अभी उसको अच्छे से करके समझ के जाएंगे, ठीक है। या तो पहचान करने के लिए दे देगा कि बताइए मैस्कुलिन है कि फेमिनिन है, जैसे इसमें हम लोग किए हैं, ठीक है। या तो इस तरीके से क्वेश्चन आएंगे, या इसमें ये दे दिया रहेगा मैस्कुलिन, आपको फेमिनिन भरना रहेगा, या फेमिनिन दे देगा मैस्कुलिन भरना है। बस इतना ही करना है और इसी के साथ ये चैप्टर समाप्त हो गया, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट चैप्टर का नाम क्या है? प्रोनाउन। हम पढ़ेंगे प्रोनाउन, इंटरेस्टिंग चैप्टर है, अच्छा चैप्टर है। और मिलेंगे इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।